हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लेकर आई हूँ सेव टावाटर की सब्जी बनाने का एकदम ट्रेडिशनल तरीका जो कि गुज्राथ और राजिस्थान और मालविक में खुब बनाई जाती है तो चलिए देखते हैं कि सेव टावाटर की सब्जी कैसे बनाते हैं वीडियो पसाद आए तो लाइक और शेयर कर दीजेगा और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा सबसे पहले पैन में हम डालेंगे दो चम्मच ऑईल और उसमें डालेंगे बन फोर चम्मच जीरा जीरा अच्छी से फ्राइ हो जाएगा उसके बाद में हम दो प्याज लेंगे जिने बारिक कट कर लेंगे और उसके बाद में ये प्याज हम इसमें एड़ कर देंगे तो यहाँ पर मेरे दो मीडियम साइज के प्याज लिए जिने बारिक कट कर लिया है और यहाँ पर इसे हम golden brown होने तक fry करेंगे प्याज यहाँ पर बहुत बारिक कट होने चाहिए ताकि यह जल्दी से fry हो जाए और यहाँ पर हम गेस का flame एकदम medium रखेंगे ना तो high रखेंगे और ना ही low रखेंगे कि देखें जो प्याज है वो अच्छे से golden brown हो चुके हैं और यहाँ पर मैंने डाला है आदा चम्मज अद्रक लेसन का paste इसे भी हम एक से दो मिनिट तक fry करेंगे ताकि अद्रक और लेसन का कच्चापन अच्छे से निकल जाए उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हो एक medium size का टमाटर इसे भी मैंने एकदम बारिक कट कर लिया है और हमारी जो टमाटर है वो जल्दी गल जाए इसलिए मैं डाल रही हो नमक तो स्वात के अनुसार हम यहाँ पर add कर देंगे नमक और यहाँ पर एक सी दो मिनिट तक इसे फ्राय करेंगे जब तक की टमाटर अच्छे से पक नहीं जाते अब डालेंगे आदा चमच लाल मिर्श पाउडर, वन फोर चमच हल्दी पाउडर और लगभग दो चमच भरकर हम यहाँ पर डालेंगे धनिया पाउडर इन सारे मसालों को एक सी दो मिनिट तक हम ओईल में अच्छे से फ्राय करेंगे यहाँ पर हम मसाले को तब तक ढूनेंगे जब तक यह ओईल रिलिस नहीं कर देता अब मैंने यहाँ पर डाला है वन फोर चमच भुना हुआ जीरा पाउडर और वन फोर चमच डाला है गरम मसाला पाउडर इससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा और इसे भी हम एक से दो मिनिट तक यहाँ पर फ्राय करेंगे यह देखे मसाला हमारा अच्छे से फ्राय हो चुका है और उसने ओयल रिलिस कर दिया है और यहाँ पर मैंने डाला है एक कप पानी इसमें एक बॉइल आने देंगे हम और उसके बाद एट करेंगे सेव तो यहाँ पर मैंने यह मोटे सेव लिये हैं सेव दो प्रकार के आते हैं, एक फीके आते हैं और एक आते हैं तीखे, तो मैंने यहाँ पर तीखे वाले सेव लिये हैं, अगर आप तीखा ज्यादा पसंद करते हैं तो यह तीखे सेव एड़ कीजिए, और अगर आप ज्यादा तीखा पसंद नहीं करते हैं, तो जो फीके स सेव आते हैं मोटे वो एड़ कीजिए तो मैंने यहाँ पर एक कब जो है पीखे सेव लिए और उसे एड़ कर दिया अब हम डालेंगे धनिया और अब हमें सेव डालेंगे बाद बहुत ज्यादा इसे नहीं पकाना है तो यहाँ पर हम गेस का फ्लेम कर देंगे ओफ और यह द देयार है इसे आप गर्मा गर्म पराटे के साथ सर्व कीजिए बहुत टेस्टी लगती है सेव टामाटर की सबजी की रेसिपे आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके जरूर बताईएगा